तो सबसे पहले अगर बात की जाए इस स्मार्ट वॉच के बॉक्स की तो यहाँ पे सूर्य कुमार यादव के साथ यहाँ पे आपको कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, पॉज करके पढ़ सकते हो। उसी के साथ इसके एप्लीकेशन का बारकोड भी देखने को मिल जाएगा। और अगर बात की जाए वॉच की तो यहाँ पे इस टाइप से देखने को मिल जाएगी Maxima Max Pro Turbo. तो यहाँ पे सबसे पहले वॉच को निकाल लेते हैं। तो इस टाइप से वॉच देखने को मिल जाएगी। और उसी के साथ अगर बात की जाए कुछ और कंटेंट्स की तो सबसे पहले देखने को मिल जाएगा मैग्नेटिक चार्जर। तो ये वाला थोड़ा सा यूनिक चार्जर है और बाकी वॉचेस से अलग है। और उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा वारंटी कार्ड। तो यहाँ पे आपको वन ईयर की कुछ वारंटी देखने को मिल जाएगी और इस बार कोड को स्कैन करके वारंटी के लिए रजिस्टर कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इसका कार्ड मैक्सिमा का ही। और यहाँ पे बहुत अच्छी बात है कि ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट होने वाला है ये। और यहाँ पे लास्ट में देखने को मिल जाएगी यूज़र मैनुअल। तो यहाँ पे बड़ी सी यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाएगी जो कि कोई नहीं पढ़ता क्योंकि हमको सब नॉलेज है। तो सबसे पहले अगर बात की जाए फर्स्ट इंप्रेशन और बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे फर्स्ट इंप्रेशन में तो बहुत गजब की लग रही है ये स्मार्ट वॉच। और पर्टिकुलरली ये जो मैंने कलर मंगाया है इसके अंदर ब्लैक और गोल्ड का कुछ मिक्सचर है। तो ओवरऑल ये जो मिक्सचर है बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक देता है इस स्मार्ट वॉच को और ओवरऑल बहुत ही प्रीमियम लगती है ये स्मार्ट वॉच। और अगर बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की तो साइड्स में यहाँ पे देखने को मिल जाएगा मेटल बिल्ड और पीछे की साइड में अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक यूज़ किया गया है, तो कहीं से भी चीप वाली फीलिंग नहीं आएगी। और इस स्मार्ट वॉच के अंदर पीछे की साइड में 100% रियल सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, रियल सेंसर्स प्रोवाइड किए गए हैं। और यहाँ पे टू पिन दी गई है मैग्नेटिक चार्जिंग के लिए और यहाँ पे ये बटन देखने को मिल जाएगा। और ओवरऑल अच्छी बिल्ड क्वालिटी है ऐसा कह सकते हैं। और स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी डिसेंट है और यहाँ पे आपको रिमूवेबल स्ट्रैप्स का भी फीचर देखने को मिल जाएगा, यानी कि नए स्ट्रैप्स को परचेज करके लगा सकते हो। तो ओवरऑल अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी और फर्स्ट इंप्रेशंस तो बहुत अच्छे हैं।
तो चलिए एक बार वेट भी चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच का। तो इस स्मार्ट वॉच का वेट होने वाला है 46 ग्राम और 46 ग्राम के हिसाब से एवरेज वेट है और कंफर्टेबल होने वाली है।
तो चलिए इस स्मार्ट वॉच को ऑन करके चेक करते हैं। तो यहाँ पे इस टाइप से ऑन होती है ये स्मार्ट वॉच और जब तक ये ऑन हो रही है तब तक इसका एप्लीकेशन बता देता हूँ। तो ये जो स्मार्ट वॉच है वो सपोर्ट करती है मैक्सिमा स्मार्ट फिट एप्लीकेशन को। तो एप्लीकेशन से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आपको ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करके ये जो ऑप्शन है इसे ऑन करना पड़ेगा और उसके बाद एप्लीकेशन थोड़ी परमिशन वगैरह मांगेगा तो इसे सेटअप कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन को मैंने सेटअप कर दिया है और वॉच को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, तो Max Pro Turbo लिखा आ चुका है, तो इसके ऊपर क्लिक करके इस वॉच को कनेक्ट कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे वॉच के अंदर वाइब्रेशन हुआ, इसका मतलब ये जो वॉच है सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुकी है और एप्लीकेशन से पेयर करने के बाद आपको इसको ब्लूटूथ से भी पेयर करना पड़ेगा, तो वो भी कर देता हूँ मैं। अगर बात की जाए डिस्प्ले की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 1.69 इंचेस का टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और ओवरऑल कलर्स वगैरह बहुत अच्छे आते हैं। और अगर सेकेंड हैंड की मूवमेंट को नोटिस कर सकते हो तो बहुत ज़्यादा स्मूथ मूवमेंट देखने को मिल जाएगी और ये शो करती है कि वॉच की डिस्प्ले की क्वालिटी कितनी ज़्यादा अच्छी है। उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर 550 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, तो बहुत ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले है और डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करोगे तो भी विजिबल होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी उसमें भी। उसी के साथ अगर बात की जाए बेजल्स की, तो यहाँ पे इस स्मार्ट वॉच के अंदर ऊपर की साइड में और दोनों साइड्स में तो कम बेजल देखने को मिलेंगे, पर नीचे की साइड में थोड़ा मोटा बेजल है, तो उस चीज़ के साथ आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा और ये एक्सपेक्टेड था इसकी प्राइस रेंज को देखते हुए। बाकी अगर ओवरऑल ब्लैक कलर में कोई वॉच फेसेस लगाओगे तो फिर ये जो बेजल है ये विजिबल नहीं होगा। क्योंकि ये कॉलिंग वॉच होने वाली है तो इसके अंदर स्पीकर और माइक्रोफोन दोनों का ही सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे स्पीकर और माइक्रोफोन दिखते नहीं है, मैक्सिमा वालों ने छुपा रखे हैं। तो यहाँ पे इस साइड में छोटा सा ये होल दिख रहा होगा, ये स्पीकर के लिए स्पेस है और यहाँ पे माइक्रोफोन के लिए स्पेस देखने को मिल जाएगी। तो स्पीकर और माइक्रोफोन दोनों का ही सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और इस स्मार्ट वॉच के अंदर कॉलिंग फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे फोन में जाके रिसेंट कॉल, डायल पैड और कॉन्टैक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ से किसी को भी कॉल्स वगैरह आराम से प्लेस कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक कॉल प्लेस करके बताता हूँ। तो कॉल्स वगैरह जो होंगे वो फ़ोन से ही प्लेस होंगे, पर वॉच से बात कर सकते हो।
Welcome to Jio. Hindi में जारी रखने के लिए दबाएं। To continue in English, press 2.
Phone पे कॉल्स वगैरह आने पर आप इस वॉच से कॉल्स रिसीव कर पाओगे। हेलो,
हाँ, क्या बोल रहा है?
हाँ आवाज़ आ रही है क्लियर?
हाँ।
चल ठीक है, ठीक है, एक घड़ी टेस्ट कर रहा था मैं। और क्योंकि इस स्मार्ट वॉच के अंदर स्पीकर अवेलेबल है तो म्यूज़िक वगैरह भी आराम से एंजॉय कर पाओगे। तो यहाँ पे आप इस वॉच से ही प्ले या पॉज कर सकते हो, या फिर वॉल्यूम को ज़्यादा कम कर सकते हो, या फिर नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग प्ले कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी आप जो सॉन्ग सुनोगे वो वॉच के स्पीकर से ही सुनोगे, ताकि स्पीकर का आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से स्पीकर क्वालिटी देखने को मिल जाएगी, जो कि बहुत ज़्यादा डिसेंट है और अच्छी खासी क्वालिटी स्पीकर की भी देखने को मिल जाती है। अगर बात की जाए वॉच फेसेस की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर बिल्ट इन 5 वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और क्राउन जो है ये भी वर्किंग होने वाला है, तो इस क्राउन को रोटेट करके वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो।
तो इस तरीके से built in five watch faces का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और अगर बात की जाए एप्लीकेशन की तो एप्लीकेशन के अंदर 100 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जिनको इस स्मार्ट वॉच के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। और उसी के साथ अगर बात की जाए कस्टम वॉच फेस की तो यहाँ पे जो वॉच फेस थ्री है, इस पे एडिट पे क्लिक करके यहाँ पे कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हैं। और अगर बात की जाए कस्टम वॉच फेस की क्वालिटी की तो बहुत अच्छी खासी आती है और पिक्सल्स वगैरह नहीं फटते, ये बहुत अच्छी बात है।
इस स्मार्ट वॉच में रेज टू वेक गेस्चर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और अगर बात की जाए इसकी तो मैंने इसे बहुत बार टेस्ट किया और एक भी बार मिस नहीं किया इस स्मार्ट वॉच ने।
उसी के साथ अगर बात की जाए वॉच यूआई की तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर एकदम स्मूथ सा यूआई देखने को मिल जाएगा और काफ़ी हद तक यूज़र फ्रेंडली भी है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ स्वाइप करने से इस टाइप से कंट्रोल पैनल आ जाता है और यहाँ पे ब्राइटनेस वगैरह को आराम से एडजस्ट कर सकते हो। उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करने से एप्लीकेशंस आ जाता है और एप्लीकेशंस को यहाँ पे क्राउन को रोटेट करके जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हो। तो इस टाइप से क्राउन को रोटेट करके जूम इन जूम आउट कर सकते हैं और क्राउन की जो साउंड है बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग है क्राउन की साउंड भी। और उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर एक मेन्यू स्टाइल और देखने को मिल जाएगी। तो अभी आपने देखी ग्रिड व्यू, तो अब एक बार बता देता हूँ लिस्ट व्यू। तो यहाँ पे लिस्ट व्यू कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एप्लीकेशंस वगैरह ढूंढना ईजी रहता है, क्राउन को रोटेट करके भी यूज़ कर सकते हो। और अगर ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो नोटिफिकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे और राइट की तरफ स्वाइप करने पे कंपोनेंट्स आ जाएंगे और कंपोनेंट्स में अगर ऊपर की तरफ स्वाइप करते हैं तो सारा ग्राफ्स वगैरह शो हो जाएगा, पूरा डेटा। तो यहाँ पे इस टाइप से कंपोनेंट्स और सारे कंपोनेंट्स के अंदर ही इस टाइप से डेटा शो हो जाएगा। ये स्मार्ट वॉच IP67 waterproof भी होने वाली है, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह लग जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी इसे स्विमिंग पूल में ले जाने के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। उसी के साथ अगर बात की जाए बैटरी बैकअप और चार्जिंग टाइम की, तो ये स्मार्ट वॉच लेती है टू आवर्स का टाइम ज़ीरो से हंड्रेड तक फुल चार्ज होने के लिए। और अगर कॉलिंग फीचर को यूज़ करोगे तो वन से टू डेज़ का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और अगर कॉलिंग फीचर को यूज़ नहीं करोगे तो फोर से फाइव डेज़ का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा, जो कि डिसेंट है कॉलिंग वॉच के हिसाब से। नोटिफिकेशंस आने पे इस टाइप से शो हो जाएंगे। और अगर बात की जाए नोटिफिकेशंस की लेंथ की, तो 9 से 10 लाइन के नोटिफिकेशंस आ जाते हैं और हिंदी का सपोर्ट है, ये बहुत अच्छी बात है, पर यहाँ पे रिप्लाई वगैरह करने का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। अगर बात की जाए फिटनेस फीचर्स की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 12 स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे अलग अलग टाइप के स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि वॉकिंग, रनिंग, फुटबॉल, बास्केटबॉल। तो ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। और अगर बात की जाए पेडोमीटर की, तो पेडोमीटर की एक्यूरेसी को टेस्ट करने के लिए मैंने वॉकिंग स्टार्ट की थी और सबसे पहले चले थे 100 स्टेप्स, तो वॉच के अंदर शो हुआ 120। उसके बाद मैंने चले 300 स्टेप्स और वॉच के अंदर शो हुआ 294। और उसके बाद मैंने सोचा थोड़े ज़्यादा स्टेप्स चल के देखते हैं, तो मैंने टोटल 1000 स्टेप्स चले और वॉच के अंदर शो हुआ 1009। तो अगर बात की जाए पेडोमीटर की एक्यूरेसी की तो बहुत अच्छी खासी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है और पेडोमीटर को लेके कोई भी शिकायत नहीं है मेरे को। उसी के साथ इसके अंदर हार्ट रेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो चेक करते हैं कि एयर के अंदर रीडिंग शो करता है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एयर के अंदर रीडिंग शो नहीं की। तो एक बार इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके बताता हूँ इसकी रीडिंग्स को। तो यहाँ पे इस स्मार्ट वॉच के हार्ट रेट सेंसर को कंपेयर करके बताने वाला हूँ ऑक्सीमीटर के साथ, और आप देख सकते हो कि कितने ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट्स आते हैं और इस स्मार्ट वॉच के हार्ट रेट सेंसर के रिजल्ट ऑक्सीमीटर से 100% मैच करते हैं। उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर 24 four hour heart rate monitoring का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको ग्राफ्स के अंदर डेटा वगैरह शो हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे 24 four hour heart rate monitoring भी कर सकते हो। उसी के साथ इस स्मार्ट वॉच के अंदर SpO2 का भी सेंसर दिया गया है, तो चलिए इसे भी टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऑक्सीमीटर के अंदर आ रहा है 98, तो चलिए देखते हैं वॉच के अंदर क्या आता है। तो यहाँ पे वॉच के अंदर 97 आया है, तो एक्यूरेसी थोड़ी सी ऊपर नीचे आती है और SpO2 को लेके सारी ही वॉचेस के अंदर आप रिलाई नहीं कर सकते हो क्योंकि SpO2 proper medical equipment से ही कैलकुलेट किया जा सकता है। तो चलिए कुछ और एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो सबसे पहले नोटिफिकेशंस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे वॉच के अंदर सारे नोटिफिकेशंस आ जाएंगे। उसी के साथ एक्टिविटी के अंदर जाके स्टेप्स शो हो जाएगा और उसी के साथ ग्राफ्स के अंदर डेटा वगैरह शो हो जाएगा। और यहाँ पे स्लीप मॉनिटरिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है और स्लीप मॉनिटरिंग को टेस्ट करने के लिए रात को 12 बजे मैं सोया था और उसके बाद सुबह 7 बजे मैं उठा था, पर इस स्मार्ट वॉच ने सिर्फ 2 आवर्स तक ही कैलकुलेट किया था। तो स्लीप मॉनिटरिंग फेक है इस स्मार्ट वॉच का और वर्क नहीं करता है। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा heart rate sensor, exercise, phone का और SpO2 sensor, AI voice का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसे मैं बता देता हूँ किस टाइप से यूज़ कर सकता है। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो फिर अगर आपके पास एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाएगा, आईफोन है तो सीरी फीचर ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे इस टाइप से गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे आप कुछ भी कमांड्स वगैरह दे सकते हो। उसी के साथ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वेदर का, जिसके अंदर सेवन डेज का वेदर सिंक हो जाएगा। और उसके बाद ऑप्शन है रिमोट कैप्चर का। तो चेक कर लेते हैं ये किस टाइप से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे परमिशन मांगेगा तो इसे अलाउ कर लेना। तो यहाँ पे वॉच के ऊपर क्लिक करके आप इस यहाँ पे देख सकते हैं टाइमर जो है वो स्टार्ट हो गया। तो वॉच के ऊपर ओ हो हो बहुत खतरनाक आवाज़ आई। तो आप इस वॉच के ऊपर क्लिक करके इस फ़ोन से इमेजेस वगैरह को ले सकते हो। तो ये जो फीचर है काफ़ी हद तक यूज़फुल हो सकता है। उसी के साथ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा म्यूज़िक प्लेयर का, ब्रीथ का। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो वॉच है वो ब्रीथ करने के लिए गाइड करेगी इनहेल और एक्सहेल के लिए। उसी के साथ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टॉप वॉच का, अलार्म का। तो यहाँ पे आप अलार्म वगैरह सेट कर सकते हो। तो आप इसके अंदर सिर्फ तीन अलार्म्स ही रख सकते हो और वो भी एप्लीकेशन से सेट करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसी के साथ काउंटडाउन का फीचर है तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। फ्लैश लाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और लास्ट में ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग्स का। तो सबसे पहले मेन्यू स्टाइल्स है।
उसके बाद देखने को मिल जाएगा ब्राइटनेस। तो ब्राइटनेस यहाँ पे इसकी इतनी ज़्यादा है कि मेरा कैमरा फोकस नहीं कर पाता, तो मुझे थोड़ी कम ही रखनी पड़ती है। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ब्लूटूथ का, बेसिकली ये ब्लूटूथ का ऑप्शन है। और उसके बाद है वाइब्रेशन, तो वाइब्रेशन मैं तो ऑफ रखता हूँ। पावर सेविंग मोड को ऑन कर दोगे तो चार से पाँच दिन का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाएगा। रीसेट का ऑप्शन है, उसी के साथ पावर ऑफ का ऑप्शन है, अबाउट है और इसके एप्लीकेशन के बार कोड है। तो ये सारे बेसिक से एप्लीकेशन देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और ओवरऑल अगर बात करूँ क्या चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है तो इसका क्राउन, क्राउन को रोटेट करके आप आराम से एप्लीकेशंस वगैरह को देख सकते हो। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है। और उसी के साथ अगर बात की जाए इसके एप्लीकेशन की तो इसका एप्लीकेशन भी एक बार बता देता हूँ। तो यहाँ पे ये जो है ये एप्लीकेशन मेरे को बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि इसका रीज़न ये है कि कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। वॉच को ऑन करते ही ये अपने आप कनेक्ट हो जाता है, कनेक्टिविटी को लेके कोई इशू देखने को नहीं मिला। उसी के साथ ग्राफ्स के अंदर डेटा वगैरह शो हो जाता है। तो यहाँ पे heart rate sensor, blood oxygen, तो ये सारे ग्राफ्स के अंदर शो हो जाएंगे। उसी के साथ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा वॉच फेसेस लगाने का, नोटिफिकेशंस आप चाहो तो अपने हिसाब से एप्लीकेशन से पुश कर सकते हो। तो यहाँ से जैसे कि मैंने व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम सेलेक्ट किया हुआ है, वैसे ही आप भी सिलेक्ट कर सकते हो। उसी के साथ अलार्म्स लग जाएंगे। तो यहाँ पे ये तीन अलार्म है जिनको आप सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो टोटल थ्री अलार्म्स लगा सकते हो। उसी के साथ रिमोट कैप्चर का ऑप्शन है, फेवरेट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है और इसके अंदर कोई भी एट कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हो। तो यहाँ पे इसका जो कॉलिंग फीचर का कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन था उसके अंदर एट कॉन्टैक्ट यहाँ से सिंक होंगे। उसी के साथ ऑप्शन और देखने को मिल जाएंगे जैसे कि अदर्स। तो अदर्स के अंदर जाके फाइंड डिवाइस का फीचर है, देखते हैं वर्क करता है या नहीं। तो यहाँ पे फाइंड डिवाइस का फीचर जो है वो 100% वर्क करता है। उसी के साथ बेसिक से फीचर देखने को मिल जाएंगे जिनको आप यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ सेडिमेंट्री रिमाइंडर और ड्रिंक वाटर रिमाइंडर का भी ऑप्शन है। तो ये सारे ऑप्शंस अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो फाइनली अब कंक्लूजन बताने वाला हूँ पूरे वीडियो का। तो सबसे पहले अगर बात करें इस स्मार्ट वॉच की प्राइस की, तो इसका प्राइस होने वाला है थ्री थाउजेंड रुपीज़ और थ्री थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से hundred percent value for money है। इसका रीज़न ये है कि डिस्प्ले अच्छा है, कॉलिंग फीचर है, क्राउन वर्किंग है, वॉच फेसेस बहुत सारे हैं, कस्टम वॉच फेसेस का फीचर है, फीचर्स बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। उसी के साथ फिटनेस फीचर्स की एक्यूरेसी बहुत गजब की है। तो ओवरऑल कंप्लीट पैकेज होने वाला है थ्री थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से। और मेरे को सबसे अच्छी चीज़ लगती है इसका कलर, पर्टिकुलरली ये वाला जो कलर है ब्लैक और गोल्ड का कॉम्बिनेशन, ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक देता है इस स्मार्ट वॉच को। तो अगर आपको ये स्मार्ट वॉच परचेज करनी हो तो बाइंग लिंक दे दूंगा अमेजोन की, तो अमेजोन से परचेज कर सकते हो। और मैं तो यही रिकमेंड करूंगा इसी कलर में ऑर्डर करना, क्योंकि मेरे को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हो कि आपको कोई और कलर पसंद आ रहा हो तो। बाकी ओवरऑल बहुत अच्छी वॉच है, कोई भी शिकायत नहीं है मेरे को इस स्मार्ट वॉच से। अगर बात की जाए कुछ कॉन्स की, तो एक दो प्रॉब्लम है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। पहला ये कि इसके अंदर स्लीप मॉनिटर की एक्यूरेसी बहुत ही बेकार मिलती है, स्लीप मॉनिटर बिल्कुल अच्छे से वर्क नहीं करता है।
उसी के साथ इसके अंदर नीचे की साइड में थोड़ा सा मोटा बेजल देखने को मिलता है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी वॉच है, बाकी सारी चीज़ें परफेक्ट है, बस ये दो प्रॉब्लम्स है। तो अगर ये दो आपके लिए बहुत ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम नहीं है तो आंख बंद करके ले सकते हो इस स्मार्ट वॉच को, क्योंकि बहुत ही अच्छी वॉच है। तो ओवरऑल अच्छी वॉच है, अगर आपको परचेज़ करनी हो लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में। तो उम्मीद है आज का वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर से करना। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।